पश्चिम बंगाल में अर्पिता मुखर्जी के खिलाफ ईडी ने कार्रवाई तेज कर दी है।
ईडी अब तक अर्पिता मुखर्जी के तीन ठिकानों पर रेड डाल चुकी है, जहां से करोड़ों रुपए बरामद हो चुके हैं।
सूत्रों का कहना है कि अर्पिता मुखर्जी के खिलाफ ईडी आज भी कार्रवाई कर सकती है। ईडी की टीम अर्पिता मुखर्जी के ठिकानों पर आज भी छापेमारी कर सकती है। कल ईडी ने चिनार पार्क वाले फ्लैट पर रेड डाली थी।
हालांकि वहां से क्या बरामद हुआ है अब तक ये साफ नहीं हो पाया है। इससे पहले 27 जुलाई को बेलघोरिया स्थित फ्लैट से ईडी को करीब 29 करोड़ रुपए कैश और 5 किलो से ज्यादा सोना बरामद हुआ था। हम आपको चार तस्वीरों के जरिए दिखाते हैं। पहली तस्वीर 22 जुलाई की है, जब ईडी की टीम ने अर्पिता मुखर्जी के टॉलीगंज वाले फ्लैट में छापेमारी की थी। दूसरी तस्वीर 27 जुलाई की, जब ईडी ने बेलघोरिया वाले फ्लैट में रेड डाली थी। और तीसरी तस्वीर 28 जुलाई की, जब ईडी की टीम चिनार पार्क वाले फ्लैट में तलाशी के लिए गई थी। चौथी तस्वीर में अर्पिता मुखर्जी हैं, जिनके ठिकानों पर ईडी की टीम लगातार छापेमारी कर रही है।
आपको जानकारी दे दें, अर्पिता मुखर्जी के ठिकानों से एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को अब तक 50 करोड़ से ज्यादा का कैश बरामद हो चुका है और करोड़ों रुपए की ज्वेलरी भी बरामद हुई है। ईडी की टीम को टॉलीगंज वाले फ्लैट से 21 करोड़ 20 लाख रुपए कैश मिले थे, जबकि बेलघोरिया वाले फ्लैट से करीब 29 करोड़ रुपए कैश और 5 किलो सोना बरामद हुआ। बताया जा रहा है कि ईडी की टीम ने चिनार पार्क स्थित फ्लैट में भी छापेमारी की। यहां से क्या-क्या बरामदगी हुई है इसकी पूरी जानकारी अभी तक ईडी ने नहीं दी है।
अब देखना यह है कि ईडी की टीम अर्पिता के किस ठिकाने पर रेड डालती है। अभी तो उनकी गाड़ियों के बारे में पता नहीं चल पा रहा है। ये बताया जा रहा है कि कई गाड़ियां गायब हैं जिनमें कैश होने की आशंका जताई जा रही है। तो अर्पिता की जितनी भी अवैध संपत्ति है उस पर फिलहाल ईडी की नजर है। पश्चिम बंगाल के पूर्व मंत्री पार्थ चटर्जी और उनके करीबी अर्पिता मुखर्जी अभी ईडी की कस्टडी में हैं। शिक्षा भर्ती घोटाले में ईडी की टीम दोनों से लगातार पूछताछ कर रही है। इस बीच ईडी सूत्रों से अर्पिता कैश कांड में बड़ा खुलासा हुआ है। सूत्रों के मुताबिक अर्पिता मुखर्जी ने कैश कांड से जुड़े 10 राज ईडी को बताए हैं।
इनमें अर्पिता मुखर्जी ने बताया कि जो पैसे उनके फ्लैट से बरामद हुए वो पार्थ चैटर्जी के हैं। साथ ही ये भी जानकारी दी पैसा कहां से आता था इसके बारे में उन्हें कुछ नहीं पता। उन्होंने बताया कि पार्थ चैटर्जी के लोग ही पैसा लेकर आते थे। और चौथी जानकारी जो अर्पिता मुखर्जी ने बताई कि पार्थ के लोग ही वहां पर आकर पैसा रखते थे, कमरे में ताला लगाते थे और खुद अर्पिता मुखर्जी को भी उस फ्लैट के उस कमरे के अंदर जाने की इजाजत नहीं थी। हालांकि अर्पिता ने इस बात से इनकार किया कि उसे पैसे कहां से आते थे इसकी कोई जानकारी नहीं थी।
उसके फ्लैट का इस्तेमाल सिर्फ मिनी बैंक की तरह किया गया। अर्पिता ने यह भी बताया कि उसने पैसों का इस्तेमाल नहीं किया है। साथ ही यह भी बताया कि पार्थ चटर्जी फ्लैट में आते रहते थे और बरामद पैसे से मेरा कोई संबंध नहीं है, यह अर्पिता मुखर्जी कह रही हैं। अर्पिता मुखर्जी के पास से 50 करोड़ से ज्यादा कैश बरामद होने और अर्पिता के खुलासे के बाद आखिरकार mamta banerjee को अपने करीबी मंत्री पार्थ चटर्जी पर कार्रवाई करनी ही पड़ी।
partha chatterjee की गिरफ्तारी के पांच दिन बाद mamta banerjee ने उनके खिलाफ बड़ा एक्शन लिया और मंत्री पद से बर्खास्त कर दिया। साथ ही उनसे वो सभी विभाग छीन लिए गए जो अतिरिक्त प्रभार के तौर पर उन्हें दिए गए थे। इसके अलावा mamta banerjee ने अपनी पार्टी यानी tmc से भी partha chatterjee को सस्पेंड कर दिया है। partha chatterjee tmc के सभी पदों से हटा दिए गए हैं।
पश्चिम बंगाल में ममता सरकार पर bjp हमलावर है। घोटालों को लेकर mamta banerjee को लगातार घेर रही है। अब आपको बताते हैं कि ममता राज में अब तक कौन-कौन से घोटाले सामने आए हैं, जिसमें तेरह सौ बावन करोड़ का कोयला घोटाला, चालीस हजार करोड़ का शारदा चिटफंड घोटाला, बीस हजार करोड़ का पशु तस्करी घोटाला, साथ ही चार सौ चौसठ करोड़ का रोज वैली घोटाला शामिल है। और अब शिक्षा भर्ती घोटाले को भी हजारों करोड़ का बताया जा रहा है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news.